खान सर हो गए, सोनू सूद हो गए।
टी शर्ट खान सर, सोनू सूद, अक्षरा सिंह, खेसारी लाल यादव, तेज प्रताप और भी तमाम तरह के लोग हैं, फिर भी किसी ने एक ट्वीट क्यों नहीं किया?
हाँ।
मनीष कश्यप जी को बाहर आने में कितना समय लगेगा?
आ, देखिए, सत्य को कुछ समय के लिए परेशान किया जा सकता है लेकिन पराजित नहीं। एस के मिश्रा हो गए, शिवनंदन भारती हो जाए, बहुत सारे वकील लोगों से बात किया है और उन लोगों का कहना है कि मुझे लगता है कि शायद से छह महीना या फिर एक साल के अंदर में वो बाहर निकल सकते हैं।
tejasvi yadav जी अगर मैं गिरफ्तार हुआ तो 180 दिनों के अंदर आपकी सरकार गिरा दूंगा, जबकि tejasvi yadav जी के पास गृह मंत्रालय है भी नहीं, वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के पास है। फिर इस बयान को आप कैसे देखते हैं?
कि मनीष कश्यप जिस प्रकार से पहले से सामने आए और तमाम अधिकारियों की वो रेलाई कर रहे थे, तो इसके बाद अब तमाम जो पत्रकार है वो अधिकारी से सवाल पूछते हैं।
पॉलिटिकल आदमी है, अगर वो पत्रकारिता करेगा, उसके मन में यह है कि हमको जो है आगे चल के चुनाव लड़ना है, तो वो कभी भी निष्पक्ष तरीके से पत्रकारिता नहीं कर पाएगा। यूट्यूबर, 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 कुछ दिनों से लगातार सिर्फ यही शब्द सुन रहा हूं और ये शब्द सुन सुनकर मेरा दिमाग खराब हो गया है। डिजिटल मीडिया के पत्रकारों को खुलेआम यूट्यूबर कहा जा रहा है। हालांकि अलग बात है कि नेशनल टीवी वाले, प्रिंट मीडिया वाले जो है किसी गांव में जाकर खबर नहीं दिखाते हैं, कोई मुद्दा होता है वहां पर डिजिटल मीडिया के पत्रकार ही पहुंचते हैं, लेकिन आज जो डिजिटल मीडिया के पत्रकार हैं उनको खुलेआम यूट्यूबर कहा जा रहा है। मनीष कश्यप के मामले में लगातार देखने को यह मिल रहा है कि जब से मनीष कश्यप गिरफ्तार हुए हैं, नेशनल मीडिया के जो चैनल वाले लोग हैं, प्रिंट मीडिया के चैनल वाले लोग हैं, यहां तक कि कुछ दोगला किस्म के डिजिटल मीडिया वाले लोग हैं, वो भी कह रहे हैं कि यूट्यूबर मनीष कश्यप। अरे भाई साहब, आप तो कम से कम ये कह दो कि डिजिटल मीडिया के पत्रकार मनीष कश्यप, आपको तो कम से कम हक नहीं बनता, क्योंकि आप भी जो है यूट्यूब पे काम करते हो। कितनी शर्मनाक बात है। हम बात कर रहे हैं डिजिटल मीडिया के चर्चित पत्रकार मनीष कश्यप को लेकर, और मनीष कश्यप के सबसे करीबी मित्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं जितेश जी हैं, प्रिंसिपल न्यूज चलाते हैं, स्वतंत्र पत्रकार हैं। दादा जोहार और स्वागत है आपका।
जोहार जितने भी जो लोग देख रहे हैं सभी लोगों को नमस्कार और आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
सवाल यह है दादा कि डिजिटल मीडिया के पत्रकारों को खुलेआम यूट्यूबर कहा जा रहा है, जो यूट्यूब पे खुद पत्रकारिता करते हैं वो भी यूट्यूबर कह रहे हैं।
आ, मैंने भी देखा है पिछले कुछ समय से अगर जब भी मोबाइल को खोल रहे हैं ना, तमाम जो नेशनल चैनल है, चैनल है, हर जगह यूट्यूबर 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 ही कहा जा रहा है। जरा सोचिए कि अभी के समय में अगर किसी आम लोग के सामने, अगर किसी गरीब मजदूर के साथ मतलब कोई भी परेशानी होता है तो वहां पर यूट्यूबर ही पत्रकार बन के सामने जाता है। हालांकि अभी के समय में अगर देखा जाए तो तमाम न्यूज चैनल वाले हैं जो स्टूडियो में बैठ कर एंकरिंग करते हैं दिन भर यूट्यूबर यूट्यूबर। मुझे भी बहुत ज्यादा दुर्भाग्य लगा क्योंकि वो लोग तो ग्राउंड पे जाते हैं नहीं, लेकिन अगर हम ग्राउंड पे जाके ग्राउंड रियलिटी को नहीं दिखा सकते हैं तो हम यूट्यूबर किसी को क्यों कहेंगे? क्योंकि यूट्यूबर जो अभी के समय में आम लोग की परेशानी को दिखा रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं मास कॉम का डिग्री वगैरह किए हुए, बिना डिग्री के पत्रकारिता नहीं करते हैं।
तो ऐसे में उन लोग को यूट्यूबर नहीं कहना चाहिए। हालांकि अभी के समय में अगर एक बड़ा बदलाव अगर देखा जाए, बिहार हो जाए, झारखंड हो जाए, यूपी में अगर हर जगह एक बड़ा बदलाव हो रहा है तो कहीं ना कहीं यूट्यूबर के वजह से ही हो रहा है।
हम्म।
आपका भी मैंने बहुत सारा वीडियो देखा है जहां पर स्कूल में जाकर आपने समस्या को दिखाया है और बहुत सारा बदलाव भी हो रहा है।
हो रहा है बिल्कुल।
तो कहां वहां पर पत्रकार लोग जाते हैं? नहीं जाएंगे, वो लोग तो स्टूडियो से दिखाएंगे।
नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई नहीं जाता है।
तो कहीं ना कहीं यूट्यूबर मतलब नहीं कहना चाहिए।
जी अच्छा, एक सवाल ये है कि मनीष कश्यप के सबसे करीबी मित्र रहे हैं आप, वो जब से वो सरेंडर किए थे, जब से वो आत्मसमर्पण किए थे, उससे पहले कितने दिन पहले उनसे बात हुई थी आपकी?
हाँ। हम्म। आ, मनीष कश्यप से आज से मुझे लगता है कि एक दो महीना पहले शायद जो है हम लोग की मुलाकात हुई थी और हमेशा मिलते जुलते रहते। हमारे बारे में भी जो है हमेशा सोशल मीडिया पर वो पोस्ट वगैरह कर रहे थे, क्योंकि मेरा जो काम है उनको काफ़ी अच्छा लग रहा था। और मनीष कश्यप के बारे में मुझे यहाँ तक पता है कि वो बिहार के एक ऐसे पत्रकार हैं ना जो हमेशा से गरीब छात्रों, किसान, मजदूर के लिए आवाज बनकर सामने आ रहे थे। और वो जो है एक साधारण से गांव के भी रहने वाले हैं, कोई बड़ा परिवार के नहीं हैं। अभी भी उनके घर आप बेतिया में अगर जाएंगे, महानवा डुमरी में, तो खपरा का घर है, पिताजी जो है देश के जवान हैं। तो ऐसे में उन्होंने कोई अभी के समय में अगर हम बात करें तो गुनाह नहीं किया है, कोई अपराध नहीं किए हैं, कोई चोरी कहीं नहीं किए हैं, डकैती नहीं किए हैं, बल्कि सच को दिखाने का प्रयास किए थे। हालांकि अभी के समय में अगर देखा जाए तो वो सलाखों के पीछे हैं।
जी दादा, ये बात है कि जैसा कि आपने कहा कि महानवा डुमरी उनका गांव है और उनके उनके गांव में जो उनका घर है अभी भी खपड़े वाला घर है।
हाँ। हम्म। हाँ।
तो सवाल यह है, सोशल मीडिया पे लोगों ने सवाल किया है और अलग अलग लोग लगातार सवाल कर रहे हैं, विपक्षी लोग और तमाम तरह के लोग।
हम्म।
मनीष कश्यप अपने वीडियो में खुद ही कहे थे कि हम दस लाख पर महीना कमाते हैं यूट्यूब से, और फेसबुक से अलग आता होगा और एड से और एडवर्टीजमेंट से रेवेन्यू उनको अलग आता होगा। तो जब दस लाख बारह लाख रुपया कमाते हैं तो फिर उनका घर खपड़े वाला क्यों है?
देखिए, मनीष कश्यप बिहार के एक ऐसे मतलब व्यक्ति हैं जो हमेशा से आम लोगों के लिए सोचते हैं। तो महीना का भले ही पांच लाख कमाए, दस लाख कमाए, लेकिन उनका बहुत सारा वीडियो भी आप देखे होंगे जिस वीडियो में वो कहते हैं कि महीना का सौ परसेंट में से पच्चीस परसेंट जो भी रेवेन्यू होता है वो आम लोग के लिए वो डोनेट कर देते हैं, यानी कि जो भी जरूरतमंद लोग हो गए उन लोग का मदद करते हैं। तो उतना कमाते हैं, हालांकि इसके बाद भी अगर मदद कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है। और शायद से मुझे लगता है कि वो लोगों के लिए सोचते हैं, इसलिए वो कोई बड़ा महल नहीं बना पाए। अगर वो भी चाहते तो बड़ा सा बिल्डिंग वगैरह बना सकते थे, गाड़ी वगैरह फॉर्च्यूनर भी लेके मतलब आसानी से कार ऊपर घूम सकते थे।
अलग अलग मीडिया रिपोर्ट्स में आ रहा है दादा कि उनका पटना में फ्लैट है या दिल्ली नोएडा में फ्लैट है, अलग अलग जगहों पे फ्लैट खरीदा है, इस पे क्या कहना चाहिएगा?
हम्म। हम्म। देखिए, क्या फ्लैट नहीं हो सकता है? मान लीजिए कि नेता मंत्री विधायक के पास जाएंगे तो कितना जमीन भी आपको अवैध तरीके से मिल जाएगा, लेकिन एक पत्रकार है जिनके यूट्यूब चैनल पर पांच मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर है, तो क्या उतना पैसा नहीं आ जाता होगा कि वो पटना में एक फ्लैट खरीद सके, दिल्ली में खरीद सके?
आ सकता है आराम से।
तो इसमें क्या आपत्ति है? आसानी के साथ वो खरीद सकते हैं, क्योंकि उनके टीम में बहुत सारे लोग भी काम कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा टीम है तो उसके अनुसार रेवेन्यू भी आ रहा होगा, तो उसके अनुसार तो उनको रूम वगैरह भी रखना ही पड़ता होगा ना। हाँ
हम्म हम्म जी।
अच्छा ये बताइए कि आप भी कुछ वकीलों से बात किए हैं, हाई कोर्ट के वकील से मैंने भी बात किया है, क्या लगता है मनीष कश्यप जी को बाहर आने में कितना समय लगेगा?
देखिए, सत्य को कुछ समय के लिए परेशान किया जा सकता है, लेकिन पराजित नहीं। मनीष कश्यप ने अगर देखा जाए तो कोई बड़ा गुनाह नहीं किया है। और मैंने बहुत सारे वकीलों से बात किया है, पटना हाईकोर्ट के जो सीनियर अधिवक्ता है एस के मिश्रा हो गए, शिवनंदन भारती हो जाए, बहुत सारे वकील लोगों से बात किया है। और उन लोगों का कहना है कि मुझे लगता है कि शायद से छह महीना या फिर एक साल के अंदर में वो बाहर निकल सकते हैं, जैसा कि वकील साहब लोग का कहना है, क्योंकि उन्होंने कोई आ, मतलब जो है अपराध जैसी घटना को अंजाम नहीं दिया है। तो ऐसे में न्यायालय में कहीं ना कहीं न्यायालय जो है आम लोग के लिए, न्यायालय में कहीं ना कहीं लोगों को इंसाफ मिल जाता है। तो मुझे भी उम्मीद है कि उनको जल्द ही न्यायालय में इंसाफ मिल जाएगा।
एक सवाल और सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा तैर रहा है कि रिमांड पे लगातार पुलिस उनसे पूछ रही है, और जब वो मजिस्ट्रेट के पास पेशी में गए थे तो उन्होंने भी यही कहा कि आपका मोबाइल दे दीजिए, आपका रिमांड खत्म कर दिया जाएगा, आपको जेल भेज दिया जाएगा।
हाँ।
तो कुछ लोगों का कहना है कि जब मनीष कश्यप सही है, मनीष कश्यप कोई गलती नहीं किए, कोई अपराध नहीं किए हैं, कोई आपराधिक घटना को अंजाम नहीं दिए हैं, तो फिर वो मजिस्ट्रेट को या जांच एजेंसियों को मोबाइल क्यों नहीं दे रहे हैं?
देखिए, वो कहीं ना कहीं आपसी मामला होगा। हो सकता है कि मनीष कश्यप का मोबाइल कहीं गुम हो गया हो या फिर कहीं रखा गया हो, मोबाइल मिल नहीं रहा हो, तो ये सारा चीजें हो सकता है। हालांकि अब मोबाइल कहाँ है, उसमें क्या जानकारी है क्या नहीं है, इसके बारे में तो मुझे नहीं पता है। लेकिन जैसा कि आपने देखा होगा कि ईओयू की जो टीम है पिछले चार दिनों से रिमांड पर लेकर उनसे लगातार पूछताछ कर रही थी। तो ऐसे में मुझे लगता है कि मोबाइल कहाँ होगा ये सब वही लोग जान रहे होंगे, इसके बारे में तो पता नहीं है।
ये बताइए कि जब मनीष कश्यप जेल से बाहर आएंगे बेल पे, तो उनके पत्रकारिता में कुछ बदलाव आएगा?
हाँ।
जो अग्रेशन था, जो कहीं भी चले जाते थे, घुस के पत्रकारिता करते थे, या फिर वही रहेगा?
आज के समय में अगर देखा जाए तो बहुत सारे पत्रकारों को आप बिहार, यूपी, झारखंड में देख रहे होंगे। और जैसा कि एक बड़ा बदलाव भी हुआ, एक समय था जब पत्रकार जो है कहीं ना कहीं कोई अधिकारी से, कोई पुलिस प्रशासन से सवाल खड़ा नहीं कर रहा था। हालांकि मनीष कश्यप जिस प्रकार से पहले से सामने आए और तमाम अधिकारियों की वो रेलाई कर रहे थे, तो इसके बाद अब तमाम जो पत्रकार है वो अधिकारी से सवाल पूछते हैं और इसके कारण बहुत बड़ा बदलाव भी हुआ है। तो मुझे लगता है कि शायद वो जिस प्रकार से पहले सच दिखा रहे थे, एक बार फिर से अपने हिम्मत और हौसला के साथ जब भी वो बाहर निकलेंगे, एकदम जाके सवाल करेंगे और लोग के लिए खड़े होंगे, चाहे वो कोई भी लोग हो जाए, किसान हो जाए, छात्र हो जाए, मतलब गरीब मजदूर सबकी समस्याओं को दिखाएंगे।
दादा, कुछ लोगों का यह भी कहना है कि मनीष कश्यप पॉलिटिकल आदमी है, इसलिए क्योंकि वो 2019 में चनपटिया विधानसभा से चुनाव लड़े थे, नौ दस हजार उनका वोट भी आया था, तो इस वजह से पत्रकारिता कर रहे हैं, साथ ही साथ समाज आ, समाज में जो है अच्छाई का काम कर रहे हैं, क्योंकि फिर 2024 या 25 में जब बिहार बिहार विधानसभा को चुनाव होगा, वो फिर से चनपटिया से चुनाव लड़ेंगे।
हाँ, देखिए, बहुत सारे लोग चुनाव को लेकर भी उनको लेकर कर तो उनका मन है, चाहे तो वो चुनाव वगैरह भी लड़ सकते हैं। और हर किसी को अधिकार है कि हम समाज को बदलने के लिए किसी भी तरह से प्रयास कर सकते हैं, चाहे पत्रकारिता की तरफ मतलब माइक माइक लेके निकल जाए या फिर मतलब आ, कोई नेता मंत्री विधायक बन जाए। अगर किसी भी तरह से अगर हम समाज को बदलने का प्रयास कर रहे हैं तो गलत नहीं है। और हो सकता है कि मनीष कश्यप आने वाले समय में वो सोचे होंगे कि नेता में जाए, मंत्री में जाए, उनका मतलब ये सब व्यक्तिगत सोच है, तो वो वही इसके बारे में जानते होंगे। हालांकि अभी तो वो एक जाने माने बिहार के पत्रकार है और पत्रकारिता करते हैं।
एक और सवाल है कि एक मैं वीडियो देख रहा था कोई नेशनल टीवी पे, उनका ये कहना था कि जो पॉलिटिकल आदमी है अगर वो पत्रकारिता करेगा, उसके मन में ये है कि हमको जो है आगे चल के चुनाव लड़ना है, तो वो कभी भी निष्पक्ष तरीके से पत्रकारिता नहीं कर पाएगा।
देखिए, अब वो तो वही जानते होंगे कि आखिरकार चुनाव के लिए मतलब सोचे हैं कि नहीं। देखा जाए तो देखिए, एक पत्रकार हैं और साथ साथ में राजनीति में भी आप रह सकते हैं। हालांकि इसमें आप स्वतंत्र तरीके से तभी पत्रकारिता कर सकते हैं जब अगर आप कोई मतलब निर, निर्दलीय पार्टी से हो तब। लेकिन अगर वो बीजेपी में जाते हैं, आरजेडी में जाते हैं या फिर कांग्रेस में जाते हैं, तो ऐसे में उनको पत्रकारिता करना थोड़ा सा आसान नहीं होगा। तो ये सब वही जानते होंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना।
दादा एक लास्ट सवाल पूछूंगा, मनीष कश्यप पर जब एफआईआर दर्ज हुई उसके एक दो दिन बाद वो लाइव आते हैं और सीधे सीधे तौर पर वो सरकार को चैलेंज करते हैं, मतलब tejasvi yadav को चैलेंज करते हैं, बिहार के उप मुख्यमंत्री को चैलेंज करते हैं, कहते हैं tejasvi yadav जी अगर मैं गिरफ्तार हुआ तो 180 दिनों के अंदर आपकी सरकार गिरा दूंगा, जबकि tejasvi yadav जी के पास गृह मंत्रालय है भी नहीं, वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के पास है।
हाँ।
फिर इस बयान को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि जब से मैंने देखा था मनीष कश्यप के अलावा राकेश तिवारी, बहुत सारे पत्रकारों पर एफआईआर दर्ज हुआ था और उसके बाद मनीष कश्यप लाइव आते हैं, उन्होंने कहा था कि 180 दिन में सरकार को हम गिरा दें गिरा देंगे। मुझे लगता है कि शायद उनके अंदर थोड़ा सा ये मतलब बिहारियों को जिस प्रकार से उन्होंने समस्या को देखा कि कैसे बिहार के लोग जब बाहर जाते हैं उनको गाली सुनना पड़ता है, हिंदी नहीं बोलने पर भगाया जाता है, मारा पीटा जाता है, ये सारा परेशानी को देखकर शायद उनको लगा होगा कि tejasvi yadav जिस प्रकार से युवाओं के लिए मतलब वादा किए थे कि लाखों युवाओं को रोजगार देंगे, लेकिन वो सपना उन्होंने पूरा नहीं किया, इसलिए हो सकता है कि ये बयान वो दिए होंगे। हालांकि ये उनका हाँ हाँ हाँ, लेकिन चल ही रहा है मुझे लगता है, लेकिन आने वाले समय में हो सकता है कि युवाओं को रोजगार दे, लेकिन इस समय कहीं बात को दिल पे वो ले लिए होंगे कि मेरे ऊपर tejasvi yadav जी ने ही कहीं एफआईआर करवाया होगा, इसलिए हो सकता है कि ये बयान दिए होंगे या फिर कुछ उन्होंने मन में सोचा होगा।
दादा tejasvi yadav का सरकार तो अभी कंप्लीट हुआ भी नहीं, तो चल ही रहा है। क्या ये क्या ये स्टेटमेंट उनको देना चाहिए?
हाँ, लेकिन एक एज एक पत्रकार के जरिए अगर स्टेटमेंट देखा जाए तो मुझे नहीं लगता है कि ऐसा बोलना चाहिए। हालांकि हर किसी का अभिव्यक्ति की आजादी है, कोई भी अपना राय दे सकता है, तो उनका सोच है, क्या सोचकर उन्होंने इन सारी बातों को बोला है वो वही जान रहे होंगे इसके बारे में।
क्योंकि आप उनके सबसे करीबी मित्र हैं, क्योंकि इसी बात को लेकर सवाल उठ रहा है।
देखिए करीबी देखिए करीबी मित्र है तो इसके मतलब जरिए ये नहीं हुआ कि सारा चीज ये सब बात होता ही है, बस उनसे मुलाकात हो रहा था, कभी कभी साथ भी घूमे हुए हैं।
तो ऐसे में वीडियो वगैरह साथ में हो जा रहा था, लेकिन ये सब जो पर्सनल चीजें हैं, इन सारी चीजों के बारे में हम उतना नहीं जानते हैं।
क्योंकि क्या हो रहा है ना दादा, मैं सोशल मीडिया पर और ट्विटर पे बहुत एक्टिव हूँ, ज्यादातर यही कह रहे हैं कि देखिए एफआईआर होना, पत्रकारिता करना सब कुछ ठीक है, लेकिन आप किसी आ, मतलब सरकार को गिराने की बात कर रहे हैं, इसका मतलब आप कहीं ना कहीं किसी आपके विपक्ष वाले का।
हम्म। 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 हाँ, देखिए ये सब मा- देखिए एक सिक्का के दो पहलू होता है, हर किसी में किसी चीज अच्छाई भी होता है और बुराई भी होता है।
हाँ बिल्कुल होता है।
तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत एग्रेसिव बोलते बोलते थोड़ा सा ज्यादा ही बोल दिए वो, ये गलत है, हम भी मानते हैं कि एज ए पत्रकार के तौर पर ऐसा नहीं बोलना चाहिए, लेकिन उन्होंने कुछ सोचकर ही बोला होगा, मुझे ऐसा लगता है। हाँ, लेकिन मनीष कश्यप प्रकरण में कुछ और भी चीजें हम आपको बोलना चाहेंगे।
हाँ बोलिए बोलिए।
इससे पहले हमने देखा है कि मनीष कश्यप जो है tejasvi yadav के बड़े भाई तेज प्रताप यादव को भी अपने ब्रांड मुहिम में शामिल किए थे। तो अगर tejasvi yadav के बारे में मनीष कश्यप गलत सोचते तो सोचिए कि वो जो है tejasvi yadav के बड़े भाई को ब्रांड मुहिम में शामिल नहीं करते। पहले अगर देखा जाए तो उन्होंने बीजेपी का भी विरोध किया है, जब नीतीश कुमार सरकार में थे तो उनका भी विरोध किया, अभी भी नीतीश कुमार है। और मतलब मतलब मान लीजिए कि जो मुखिया है बिहार के उन्हीं से सवाल किया जाएगा ना, तो सवाल किससे किया जाएगा? तो हो सकता है कि यही कारण हो कि tejasvi yadav जी से उन्होंने सवाल किया है।
एक सवाल और, जैसे कि मनीष कश्यप इंटरव्यू किए, काफी बड़े बड़े लोगों का उन्होंने इंटरव्यू किया है और ब्रांड मुहिम में वो टी शर्ट पहनाते थे और बोलते थे ब्रांड बिहार का जो टी शर्ट था, खान सर, सोनू सूद, अक्षरा सिंह, खेसारी लाल यादव, तेज प्रताप और भी तमाम तरह के लोग हैं।
हम्म। हाँ, खान सर हो गए, सोनू सूद हो गए, हाँ।
तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि जब मनीष कश्यप सलाखों के पीछे हैं, आज वो इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं, बाहर निकलने की जद्दोजहद कर रहे हैं, उनके वकील लोग निकालने की जद्दोजहद कर रहे हैं, फिर भी किसी ने एक ट्वीट क्यों नहीं किया?
अब सोचिए कि कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा सबक और सीख भी है, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी के समय में तमाम लोगों का मदद करते हैं, लेकिन इसका जीता जागता उदाहरण आप देख लीजिए कि जो मनीष कश्यप कभी खान सर के लिए खड़े हुए, कभी एक मतलब इसके अलावा सोनू सूद के लिए खड़े हुए, राकेश मिश्रा के लिए खड़े हुए, इसके अलावा खेसारी लाल यादव जी के लिए भी खड़े हुए, लेकिन अभी के समय में अगर मनीष कश्यप मुसीबत में है तो जरा सोचिए कि वो लोग एक ट्वीट तक नहीं कर रहे हैं। अब सोचिए कि क्या साथ देंगे वो लोग।
तो क्या इस क्या इस बात से इस बात को मान लिया जाए कि सब लोगों ने मनीष कश्यप का सिर्फ इस्तेमाल किया है
हाँ हाँ, हो सकता है कि जब उनको फायदा मनीष कश्यप से, हाँ मनीष नहीं पब्लिसिटी के तो ऐसे लोग की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर उनसे कुछ प्रमोशन हो रहा हो, कुछ फायदा हो रहा हो, तब तक उन लोगों ने मनीष कश्यप का इस्तेमाल किया, लेकिन जैसे ही फायदा वगैरह सब खत्म हो गया तो मनीष कश्यप का वो लोग एक सपोर्ट तक नहीं कर रहे हैं।
पब्लिसिटी के लिए?
जरा सोचिए कि ये कितना ज्यादा दुर्भाग्य की बात है। हालांकि हो सकता है कि वो लोग भी कहीं सरकार से डर गए हों, ऐसा भी हो सकता है। जो सोनू सूद जब बिहार में आए हुए थे तो उनको गमछा पहना के एकदम लिट्टी चोखा खिया के बिहारी वाला अंदाज में स्वागत किए हुए थे, वो सोनू सूद आज एक ट्वीट तक मनीष कश्यप के लिए नहीं किए। जरा सोचिए कितना ज्यादा ये दुर्भाग्य की बात है।
समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
कैसी लगी रिपोर्ट जरा कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार झारखंड।